Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. बात करेंगे BPSC TRE 4 यानी नई शिक्षक भर्ती की जो बिहार में होने जा रही है। TRE 3 से संबंधित भी कुछ महत्वपूर्ण अपडेट हैं, डिस्कस करेंगे, लास्ट तक बने रहिएगा। बिल्कुल अपडेट आ गई है कि TRE 3 के PGT के बचे हुए विषयों का जो आंसर की है, फाइनल आंसर की की बात हो रही है, वो दुर्गा पूजा के बाद जारी होगा। आज कोई भी आंसर की नहीं आ रही है तो इंतज़ार आप ना करिएगा। अब 15 अक्टूबर तक बचे हुए सभी विषयों की जो आंसर की है वो जारी की जाएगी। इसी बीच अपडेट ये भी है कि 14 अक्टूबर को फाइनल रोस्टर को लेकर अपडेट मिलेगा और एक साथ तीन रोस्टर पर है आयोग की नज़र। मामला यहाँ पर है एचएम हेडमास्टर का, हेड टीचर का, TRE 3 का, तो तीनों भर्तियों के रोस्टर जल्द मिलेंगे बीपीएससी को। आयोग के सामने जल्द रिजल्ट जारी करने की चुनौती है। रोस्टर नया इस वजह से तैयार किया जा रहा है क्योंकि आपको पता होगा पहले पैंसठ परसेंट के आधार पर नोटिफिकेशन जारी हुआ था और फाइनली 50 परसेंट आरक्षण को लेकर सहमति बनी है और इसी पर रिजल्ट जारी करने की तैयारी है। तो नया रोस्टर मांगा जा रहा है और इस वजह से TRE 3 के रिजल्ट में डिले हो रहा है। हालांकि TRE 3 में एक बहुत बड़ी अपडेट ये भी निकल कर आ रही है कि 35% महिला आरक्षण और रोस्टर अनुपालन के संबंध में सामान्य प्रशासन विभाग ने शिक्षा विभाग से जवाब मांगा है। TRE 1, TRE 2, TRE 3 हर जगह महिलाओं को 50% का आरक्षण मिल रहा है और इसको लेकर पुरुष अभ्यर्थी काफ़ी नाराज़ थे, लगातार वो शिकायत दर्ज करा रहे थे। सामान्य प्रशासन विभाग से लेकर हाईकोर्ट तक ये मामले लगातार जा रहे थे और इस मामले को अब सामान्य प्रशासन विभाग ने संज्ञान में ले लिया है और शिक्षा विभाग से इस संबंध में सवाल पूछा है। क्योंकि दोस्तों जो 2016 का गजट है सामान्य प्रशासन विभाग का, उसमें 35% ही आरक्षण का प्रावधान था और यहाँ पर 50% आरक्षण दिया जा रहा है, जिसकी वजह से पुरुष और महिला के कट ऑफ में काफ़ी बड़ा अंतर देखने को मिलता है। देखना होगा कि इसमें शिक्षा विभाग क्या जवाब देता है। देख सकते हैं मोहम्मद सिराजुद्दीन अंसारी सरकार के अपर सचिव सवाल पूछा है, देख सकते हैं शिक्षा विभाग बिहार पटना से। तो इस संबंध में जो भी जवाब आएगा आपको बताया जाएगा। तो एक तो 50% और 65% के आरक्षण का मामला वो अलग है और एक महिला आरक्षण जो बहुत बड़ा विवाद बनता जा रहा है ये भी है और इसकी वजह से भी रिजल्ट में डिले हो सकता है और इसका प्रभाव TRE 3 के साथ TRE 1, TRE 2 पर भी पड़ेगा यदि कुछ भी आरक्षण में हेर फेर होता है। चलिए अब बात करते हैं TRE 4 का। तो TRE 4 की परीक्षा होगी, ये भी अब फाइनल हो गया है। कुछ लोगों को लग रहा था कि बस अब हो गया, TRE 1 हो गया, 2 हो गया, 3 हो गया, अब भर्ती नहीं आएगी, लेकिन ऐसा नहीं है। TRE 4 होगा, ये अब फाइनल हो गया है। सब कुछ TRE 3 के रिजल्ट की समयावधि पर निर्भर करता है। TRE 3 जितना जल्दी क्लियर होगा उसके बाद TRE 4 पर तैयारियां शुरू हो जाएंगी, क्योंकि रिक्तियों की जो गणना है वो TRE 3 के कंप्लीट होने के बाद होगा। तो इस साल नहीं तो अगले साल TRE 4 देखने को मिलेगा। जो भी नए अभ्यर्थी हैं वो तैयारी करते रहें। TRE 4 में भी अच्छे खासे पद होंगे और TRE 4 होगा, ये क्लियर हो चुका है। TRE 3 के रिज़ल्ट में डिले ज़रूर है, इस मंथ के लास्ट तक रिज़ल्ट आ सकता है यदि महिला आरक्षण वाला जो मामला है ये क्लियर हो गया और यदि इसमें विवाद बढ़ता है तो फिर रिज़ल्ट के लिए और इंतज़ार करना पड़ेगा। तो ये रही आज की वीडियो में कुछ अपडेट। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.